खम्बा घनी सबको गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब? आ, सबको ऑडियो वीडियो आ रहा है प्रॉपरली? एक आ रहा है तो प्रॉपरली थम्स अप देके मुझे बताइएगा। आई थिंक अभी स्टार्ट हो ही जाएगा, हो गया है शायद से। Good morning Ram Swaroop, Minku, Anoop Singh, very good morning to everyone. सबको वो खम्बा घनी सबको गुड मॉर्निंग। ऑडियो वीडियो आ रहा है सबको प्रॉपरली? यस करके एक बार मुझे आंसर दीजिएगा, ऑडियो वीडियो प्रॉपर है। Good morning Monica, very good morning. आज मैं लाइव आ गई हूँ, देखती हूँ स्ट्रीमिंग अब कब एंड होगा। ठीक है, ट्राई करूँगी आज वीडियो तुरंत अपलोड करने का। तो स्टार्ट करते हैं आज के Current Affairs, और पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी जल्दी जल्दी जितने भी एम आर पी एस जुड़ रहे हैं और बहुत सारे लोगों को जोड़ें आप Current Affairs सीरीज़ में। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए। ठीक है, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए। मेरे बारे में आप सब जानते हैं, Dr. Taruna Sharma Unacademy प्लस पे लाइव क्लासेस लेती हूँ। ACF और RAS exam के लिए आप लोग प्लस सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे कोर्सेज चल रहे हैं RAS प्री और मेंस का, इंग्लिश और हिंदी मीडियम का अलग बैचेज है, और ACF exam के लिए paper one, paper two, environment optional की आप तैयारी कर सकते हैं। हर वीकेंड पे आपको कोई ना कोई टेस्ट सीरीज जरूर मिलती है। आपको याद क्या रखना है, referral कोड है एम आर पी टेन, इसको यूज़ करना ना भूलिएगा। Mharo Rajasthan परिवार के सभी सदस्यों को दस परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। ठीक है, तो एम आर पी टेन कोड बच्चों यूज़ करना ना भूलिएगा। और इसके साथ साथ बेनिफिट क्या है, मेरे एजु-, मेरे साथ साथ आपको दूसरे जितने कोर्सेज चल रहे हैं सारे कोर्सेज आप देख पाएंगे। सब इंस्पेक्टर का कोर्स हो, REET का हो, कांस्टेबल का हो, PATWARI का हो, POLICE का हो, RAS का बैच कोर्स हो, हर कोर्स आप देख पाएंगे। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, जो देखना चाहते हैं, जो पढ़ना चाहते हैं आप लोग पढ़ें। सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है मैं बहुत बार बता चुकी हूँ आपको। तो सीधा Unacademy आरपीएससी के प्लेटफॉर्म पे जाइएगा, गेट सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। RAS वाले बच्चे सीधा दो साल का प्लान ले लें, बाकी बच्चे अपने अपने प्लान के अकॉर्डिंग आपका जो जो एग्जाम है उसके अकॉर्डिंग सब्सक्रिप्शन लें, एक महीना, तीन महीना, छः महीने या बारह महीने। किसी को भी डिटेल्ड प्रोसीजर समझना है तो पहले वाले वीडियोस जाके देख लेना। बाकी मैं इस पर एक अलग से भी वीडियो बनाऊंगी ताकि कोई भी प्रॉब्लम जो स्टूडेंट्स में देखते हो Unacademy प्लस पे फेस कर रहे हैं तो उसका कुछ ना कुछ सोल्यूशन मैं सोच तो रही हूँ, बहुत जल्दी आपके सामने आ जाएगा। दो महीने का सब्सक्रिप्शन बच्चों, ये भी referral कोड है हमारा RAS क्रैकर, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे थोड़ा मुश्किल लगता था कि स्पेलिंग में दिक्कत होगी, मैंने चेंज करवा दिया है। तो एम आर पी टेन आप सब यूज़ कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। Hello Rajat, good morning, very good morning to everyone. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का, वर्ल्ड का सबसे बड़ा सबसे लंबा हाईवे टनल जो कि मीन सी लेवल से 10,000 फीट की ऊंचाई पर बनाया गया है, उसका नाम क्या है? Shuttle tunnel, Atal tunnel, Thames tunnel या फिर न्यूयॉर्क टनल। और आप Mharo Rajasthan का लोगो देख सकते हैं सब, क्योंकि अब आप सबको PDF मिलेगा तो मैंने लोगो डाल दिया है कि जिसको भी आप शेयर करोगे सबको पता चलना चाहिए Mharo Rajasthan पे आपको सारी PDF सारी चीज़ें मिल रही है, ठीक है। तो बताइए, मीन सी लेवल मतलब कि समुद्र तल से ऊंचाई 10,000 फीट है और ऐसा वर्ल्ड का सबसे लंबा हाईवे सुरंग कौन सी है? शटल टनल, अटल या फिर थेम्स या फिर न्यूयॉर्क। बी आंसर दिया है, बहुत अच्छे, ये सबको आता है, इसका मतलब अटल टनल, बिल्कुल सही। अभी हाल ही में इसका उद्घाटन किया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। किस दिन किया है ये इंपॉर्टेंट है, याद कर लो, महात्मा गांधी जी के बर्थडे से अगले ही दिन किया गया है, 3 अक्टूबर 2020 को। अगर याद हो तो कल हमने किया था, कल या परसों 1 अक्टूबर 2020 को कौन सा दिन होता है? अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस होता है। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस होता है और 3 अक्टूबर को अटल टनल जो है उसका उद्घाटन हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया है। क्लियर है सबको? याद है? थम्स अप दो और प्लीज इसको लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो फटाक से जल्दी जल्दी, ठीक है। दिसंबर 2019 में अगला क्वेश्चन आ सकता है, अटल टनल का पुराना नाम क्या था? तो इसका जो पहले का नाम है बच्चों वो है रोहतांग टनल। ये भी आप याद रखिएगा एक पॉइंट, कई बार डीप में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अटल टनल का पुराना नाम क्या था? रोहतांग टनल। और दिसंबर 2019 में भारत सरकार ने इस अटल टनल का नाम, रोहतांग टनल का नाम बदल के क्या रख दिया है? अटल टनल इसको कर दिया गया है। किसकी याद में? हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद में। क्लियर है सबको? क्लियर है? हाँ, इसकी लंबाई आई थिंक मैंने लिखा, इसकी लंबाई अभी आ ही जाएगी, ठीक है, अभी देखते हैं आ जाएगी इसकी लंबाई, मैंने लिखा होगा आठ, आठ के राउंड है, अभी देखते हैं, आई थिंक आ ही जाएगी, ठीक है। हाँ, अटल टनल जो है वर्ल्ड का सबसे लंबा हाईवे टनल है, 10,000 फीटर की ऊंचाई पे, ठीक है। इस टनल को रिसेंटली हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने राष्ट्र को समर्पित किया है, नेशन को डेडिकेट किया है। तो ये जो किया है उन्होंने, ये कौन से राज्य के अंदर किया है? जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश? इसका क्या आंसर होगा? Good good evening Suman, good morning, very good morning. Notification आया आज कि नहीं आया नोटिफिकेशन? वो बेल आइकन प्रेस नहीं करते हो, नोटिफिकेशन क्यों नहीं आता है? बेल आइकन प्रेस करते हो, ठीक है। तो बताओ इसका जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर हिमाचल प्रदेश में? इसका आंसर नहीं आ रहा है मुझे।
डी, बी। अच्छा, इसका आंसर है बच्चों रोहतांग टनल। क्या नाम था? रोहतांग। रोहतांग कहाँ पे है? हिमाचल में। तो कहाँ पे किया गया है? हिमाचल प्रदेश में किया गया है इसका उद्घाटन। कहाँ पे किया? हिमाचल के सारे मंत्री, मुख्यमंत्री सब लोग मौजूद थे वहाँ पे फंक्शन में, अगर आपको ध्यान हो तो, अगर टीवी पे देखा होगा तो हिमाचल प्रदेश में किया गया। अब तो नहीं भूलोगे, ये क्वेश्चन किसी को नहीं आ रहा था, इसको याद कर लो, ठीक है। हिमाचल प्रदेश, अब याद आया? उन्होंने वो भी पहना था, वैसा वैसा कैप भी पहना था, आप देखोगे अगर तो, ठीक है। हाँ, अब लंबाई किसने पूछा था? लंबाई पूछा था किसी ने, तो अनूप ने लंबाई पूछा था। इसकी लंबाई है, मैंने बोला था ना आठ नौ, नौ किलोमीटर लंबाई है। याद रखोगे, वर्ल्ड का सबसे लंबा, लेकिन लंबे में कंडीशन है कि दस हजार फीट की ऊंचाई पे वर्ल्ड का सबसे लंबा है, ठीक है। तो नौ पॉइंट जीरो दो किलोमीटर, ठीक है। अभी ठीक है बच्चों, हाइट कितनी है? दस हजार फीट। अगर उसको भी एग्जैक्ट चाहिए तो दस हजार एक सौ इकहत्तर फीट की ऊंचाई पर है, समुद्र तल पे इकतीस सौ मीटर ऊंचाई पर। क्लियर है सबको? ठीक है, क्लियर है सबको? ठीक है, हाँ, अरे सॉरी की क्या बात है, कोई बात नहीं, ठीक है। हिमाचल प्रदेश, ये जो है बनाया किसने है? ये बीआरओ, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने इसको बनाया है। हल्का सा ध्यान रख लो, इसकी लोकेशन पूछ सकते हैं, अंडर दी रोहतांग पास के नीचे, ईस्टर्न पीर पंजाल रेंज, हिमाचल की कौन सी रेंज में पड़ता है बच्चों? पीर पंजाल रेंज के अंदर पड़ता है, लेह मनाली हाईवे के ऊपर, लेह मनाली हाईवे के ऊपर। क्लियर है? इसके सारे फैक्ट्स याद हो गए। दस हजार फीट ऊंचाई, नौ किलोमीटर, अटल टनल, पुराना नाम रोहतांग टनल, कहाँ लोकेटेड है? हिमाचल के अंदर लोकेटेड है, पीर पंजाल रेंज, हिमाचल प्रदेश। और इसके साथ साथ इसको लॉन्च, इसको कब उद्घाटन किया गया? तीन अक्टूबर को इसका उद्घाटन किया गया। डन, एक क्वेश्चन हो गया। मेरी कोशिश रहती है कि एक क्वेश्चन कराऊं, एक के साथ सात सात आठ आठ क्वेश्चन मैं आपको कराई दूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक global virtual summit, virtual summit मतलब दूर दूर से जो लॉन्चिंग आजकल ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस टाइप जो होता है, उसका उद्घाटन किया है। सबमिट हुआ है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, ठीक है, कृत्रिम बौद्धिकता या ऐसा कुछ बोलेंगे इसको, उसके ऊपर एक वैश्विक शिखर सम्मेलन हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। कब किया है बच्चों? पाँच अक्टूबर को किया है। इस समिट का, इस सम्मेलन का नाम बताइए, स्मार्ट एआई, लिफ्ट रेज या फिर इंटेल एआई, क्या नाम होगा इसका बताइए, क्या नाम होगा? Good morning Deepa, very good morning. सबको फटाफट से लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। आठ बच्चे देख रहे हैं लेकिन आठ लाइक नहीं किया आपने। सेशन पसंद नहीं आ रहा आपको? थम्स अप दे रहे हो तो लाइक भी दबाना होता है, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब और शेयर। सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन, क्योंकि मेरी वीडियोस Current Affairs के अलावा कभी भी किसी भी टाइम आ सकती है, रात को ग्यारह बजे भी, दिन में दो बजे भी, चार बजे भी, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए इसलिए बेल दबा दो ताकि आप वो अपने फ्री टाइम में उस वीडियो को देख पाएँ, ठीक है। ए आंसर दिया है स्मार्ट एआई, एनीवन एल्स और कोई? अनूप ने भी ए दिया है, मेजोरिटी ए के साथ है, सुमन भी ए के साथ है, सब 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 ए के साथ है।
और मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो ए के साथ आप लोग जा रहे हैं ये आंसर गलत है, गलत है। Smart AI is not the right answer. Artificial intelligence के ऊपर जो समिट हुआ है उसका नाम है raise. C is the right answer, इसको रट लो, ठीक है। क्या नाम है बच्चों? रेज। रेज में ए आई आ रहा है, ठीक है। रेज में क्या आ रहा है? ये ए आई, यहाँ से ये लिया है, ठीक है। रेज में क्या आ रहा है? क्लास के एंड में भूल जाओगे, भाग जाओगे, कोई काम आ जाएगा फिर। एंड क्या होता है? अभी करो, अभी करो <laughs> एंड में नहीं करना होता, अभी करो। और कमेंट भी दिखना, ठीक है। क्या नाम है इसका याद रखोगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हर कोई रेज करता है, उठता है, शिखर तक पहुंचता है, ऐसे याद करो इसको, फिर नहीं भूलोगे, ठीक है, ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हर किसी का विकास होता है, वो उठता है, तो रेज इस तरीके से आपको इसको याद करना है, सही है। आंसर इज सी। तो रेज की फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं। फुल फॉर्म है रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब ये नहीं हो कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कर ले गलत मकसद के लिए, इसलिए इसको कैसा होना चाहिए? जिम्मेदार, रिस्पॉन्सिबल। किस लिए हम इसको यूज कर रहे हैं? एक सेकंड देना मुझे। हम इसको यूज कर रहे हैं सोशल एम्पावरमेंट के लिए, सामाजिक जो है उसके लिए, शक्तिकरण के लिए, सामाजिक सशक्तिकरण के लिए, ठीक है। तो फुल फॉर्म क्या हुई याद रखोगे? Responsible artificial intelligence for social empowerment. क्योंकि जो भी मोदी जी या गवर्नमेंट जो भी स्कीम लेके आती है वो सामाजिक सशक्तिकरण के लिए ही होती है, तो इसको आपको याद रखना है। क्लियर है सबको? डन है? थम्स अप दो मुझे फटाफट से बताओ, और सबको शेयर भी कर दो ताकि सभी लोग छह बजे सुबह सुबह आ जाए और एमआरपीएन फैमिली का हिस्सा बने, ठीक है। इसको ऑर्गेनाइज किसने किया है? अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो एक तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली मिनिस्ट्री आनी ही आनी है, ministry of electronics and information technology MeitY. और आजकल नई नई इनोवेशन में कौन ज़्यादा ध्यान देता है? नीति आयोग। तो मीटी और नीति, ठीक है, इसको ऐसे याद कर लो, रेज। इनके कल कीवर्ड्स भी दूंगी, मैं सोचती बहुत कुछ हूँ, आपको बहुत कुछ दे दूं, फिर वो टाइम का कम रह जाता है तो हो नहीं पाता। नीति प्लस मिति, ऐसे याद कर लो, याद रख लोगे। नीति और मिति जो है वो बहुत इंटेलिजेंट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उनमें बहुत ज़्यादा है, ऐसे करके याद रख लो, कभी भूलोगे नहीं। क्लियर है सबको? और ये सम्मेलन कितने दिन चलने वाला है? चार दिन या पाँच दिन? पाँच से नौ अक्टूबर, पाँच छः सात आठ नौ, पाँच दिन का है, पाँच से नौ अक्टूबर तक चलने वाला है। क्लियर है सबको? ठीक है, चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। जल शक्ति मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने अभी स्वच्छ भारत 2020 के अवार्ड की घोषणा की है। किस दिन ये घोषणा की गई? ये घोषणा की गई है स्वच्छ भारत दिवस, जो कि 2 अक्टूबर 2020 को मनाया जाता है, ठीक है, मनाया गया इस बार। तो ये जो स्वच्छ भारत दिवस मनाया है 2020 को, ये स्वच्छ भारत मिशन का कौन सा साल हम सेलिब्रेट कर रहे हैं? मतलब जब ये लॉन्च किया था स्वच्छ भारत अभियान, उसको पूरा हुए कितने वर्ष हो गए हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। चार साल हो गए हैं, छह साल हो गए हैं, पांच हो गए हैं, या फिर तीन साल हो गए हैं? इसका आंसर दीजिए, बताइए, शाबाश, फटाफट। अब किए सबने लाइक, थैंक यू, अच्छे बच्चे हैं सब यहाँ पे। <laughs> शेयर भी कर दो इसको फटाक से ताकि सब लोग जुड़ जाए। कितने साल हो गए स्वच्छ भारत अभियान को शुरू हुए, कौन सी वर्षगांठ मना रहे हैं, ऐसा भी बोल सकते हैं हम इसको। आंसर नहीं आ रहा? हाँ आ गया, आ गया, मोनिका ने दिया है, गुड। इसका आंसर है छः, क्योंकि स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत कब हुई थी? जब नरेंद्र मोदी सरकार आई थी, जिस साल आई थी 2014 में, उसी साल इसको लॉन्च कर दिया था, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो ये कब शुरू हुआ था? 2014 में। अभी क्या चल रहा है? 2020, तो कितने वर्ष हो गए? छः साल हो गए, सिंपल। कितने साल हो गए? छह साल हो गए। क्लियर है सबको? और सब आंसर दो, भले ही गलत दो लेकिन आंसर दो, पार्टिसिपेट करो क्लास में, ठीक है। ऐसे पैसिव नहीं बैठना, जो भी दो तीन चार तुक्का भी मारो, ठीक है, मैं कहूंगी तुक्का भी मारो लेकिन आंसर दो, ठीक है। चलो, क्योंकि ये Current Affairs है, स्टैटिक जीके में मैं नहीं बोलती तुक्का मारने को, वहां पे तो नॉट एप्लीकेबल बोलना होता है। स्वच्छ भारत अवार्ड के अंदर बेस्ट ग्राम पंचायत अवार्ड किसको दिया गया है? अंदर स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय, इसमें तीन कैटेगरी में अवार्ड दिए गए हैं। एक कैटेगरी का नाम है स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय। क्या नाम है बच्चों? स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान के तहत कौन सी ग्राम पंचायत को सर्वश्रेष्ठ अवार्ड मिला है? बोरीगांव आसाम की, मध्य प्रदेश की खाचरोद और सलेम की चिन्नौर, या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। बताइए क्या आंसर होगा इसका? शाबाश, हाँ अब आंसर दे रहे हो, गुड। दीपा राम ने ए दिया है बोरीगांव आसाम का। अच्छा, और कोई, और कोई आंसर देना चाह रहा है? नहीं तो मैं आंसर बता रही हूँ फिर। इसका आंसर है ए ही दे रहे हैं सब, बोरीगांव आसाम। नहीं, वो गलत आंसर है, बोरीगांव आसाम नहीं है बच्चों, इसका सही आंसर है चिन्नौर सलेम, ठीक है। क्या आंसर है? Chinnor Salem. C is the right answer. Best gram panchayat award किसको मिला है? चिन्नौर, छोटी सी चिन्नौर सी ग्राम पंचायत है सेलम के अंदर, ठीक है। सेलम ये आई थिंक तमिलनाडु में ही होगा, ठीक है। चिन्नौर सेलम वाली ग्राम पंचायत को दिया गया है। क्लियर है सबको? ठीक है, अब इसकी पूरी डिटेल देख लेते हैं। ये कौन से अवार्ड है? स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अवार्ड जो है कैंपेन, इसके अंदर बेस्ट स्टेट कौन आया है, बेस्ट राज्य कौन सा आया है इसमें? गुजरात, ठीक है। बेस्ट जिला कौन सा आया है? तमिलनाडु का तिरुनेलवेली, ठीक है, तिरुनेलवेली। बेस्ट ब्लॉक कौन सा आया है? मध्य प्रदेश का खाचरोद उज्जैन, जो आप अभी बता रहे थे वो बेस्ट ग्राम पंचायत नहीं है, ये बेस्ट जो है जिले के ब्लॉक है, ब्लॉक मतलब खंड, ठीक है। मध्य प्रदेश का बेस्ट खंड का अवार्ड जो है इसको दिया गया, ये याद रखना है इसमें, ठीक है। और ग्राम पंचायत है सेलम की चिन्नौर। क्लियर है सबको, याद रखोगे, ठीक है। राज्य कौन सा है? <clears throat> गुजरात, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तिरुनेलवेली। और ब्लॉक कौन सा है? खाचरोद, ये याद रखना है। और ग्राम पंचायत कौन सा है? सेलम का चिन्नौर, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद इसमें दूसरी कैटेगरी में अवार्ड दिए गए, इसकी थोड़ा डिटेल कर लेते हैं। सामुदायिक शौचालय अभियान, वो था स्वच्छ सुंदर। तो स्वच्छ सुंदर में गुजरात, तमिलनाडु, ये बड़ी बड़ी जो राज्य है ना, ये बड़े खूबसूरत है, ठीक है। और मध्य प्रदेश का बस एक खंड आ गया वहां पे किसी भी तरीके से।
अब ये है सामुदायिक शौचालय अभियान, स्वच्छ सुंदर नहीं है, सिर्फ सामुदायिक शौचालय अभियान दिए गए। तो इसमें किसको दिया गया? बेस्ट स्टेट अवार्ड। अब ये स्वच्छ सुंदर तो नहीं है, इसमें नॉर्मल स्टेट आई है एक, जो कि इतनी ज्यादा आगे नहीं रहती थी बहुत ज्यादा किसी भी चीजों में। कुंभ का मेला कहाँ पे हुआ था? जो कुंभ का मेला हुआ था और बहुत अच्छा, बहुत सफाई थी वहां पे, बहुत तारीफ की गई थी उसकी, तो वो यूपी में हुआ था ना, याद होगा आई थिंक सबको। तो उसी से याद कर लो, उत्तर प्रदेश और गुजरात। बेस्ट स्टेट का अवार्ड गुजरात तो अब ऑटोमेटिकली आ जाएगा क्योंकि सुंदर भी है, और साथ में कौन सा आया है? यूपी। तो याद कर लो सामुदायिक शौचालय अभियान में कौन दो लोग आ रहे हैं, कौन किनके राज्य आ रहे हैं? मोदी और योगी, इन दोनों की जोड़ी के राज्य यहाँ पे आ रहे हैं। इनडायरेक्टली भी याद कर सकते हो इसको, ठीक है। बेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? वही जहां पे ये कुंभ का मेला हुआ था, प्रयागराज और बरेली, यूपी के ही हैं दोनों, प्रयागराज और बरेली। बेस्ट ग्राम पंचायत कहाँ की है? जो पहला ऑप्शन आया था बोरीगांव असम, वो है बेस्ट ग्राम पंचायत। वो स्वच्छ सुंदर में नहीं, सामुदायिक शौचालय अभियान में आएगा। याद तो हो रहा है आप सबको या नहीं हो रहा है, मुझे ये बताओ। बोर तो नहीं हो रहे हो सुबह सुबह क्लास में? ऐसे कहो क्या पढ़ाने लग गए हमें, क्वेश्चंस आते हैं इस पे, क्या करें हम, पढ़ना पड़ेगा हमें। सामुदायिक शौचालय, और ये हिंदी मेरी थोड़ी सी वो कर देना आप लोग, इग्नोर कर देना भाई बच्चों, ठीक है। कई बार ट्रांसलेशन में ऐसे हो जाता है। सर्वोत्तम राज्य यूपी गुजरात, जिला प्रयागराज बरेली, दोनों जिले यूपी के ही हैं, ग्राम पंचायत बोरीगांव असम। क्लियर है सबको? पीडीएफ इसका डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, गूगल ड्राइव का लिंक दूंगी कन्वर्ट करके, ठीक है, सब दे दूंगी आपको, पीडीएफ की टेंशन मत लो, सही है। एक और अवार्ड दिया गया है इसके अंदर, तीसरे नंबर का अवार्ड। तीसरे नंबर का अवार्ड कौन सा दिया है? गंदगी से मुक्त कैंपेन। गंदगी से मुक्त कैंपेन, तो इसमें कौन कौन से राज्य आए हैं? इसके अंदर आए हैं तेलंगाना और हरियाणा, दोनों के पीछे आना आना लगेगा, ठीक है। नए नए राज्य हैं, ठीक है, तेलंगाना तो नया ही है, नए नए राज्य हैं जो गंदगी से मुक्त अभियान में इनको अवार्ड दिया गया है, इन्होंने एफर्ट्स किया है। तो एक तो उत्तरी भारत का ही हो गया ये हरियाणा और एक तेलंगाना, ठीक है, नॉर्थ और साउथ ऐसे याद कर लो, एक हरियाणा और एक तेलंगाना ऐसे। डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? डिस्ट्रिक्ट हरियाणा के पड़ोसी राज्य की है, पंजाब की, मोगा पंजाब, ठीक है। तो बेस्ट जिला कौन सा है? मोगा पंजाब। देखो एक रिकॉल करवाती हूँ मैं आपको, ठीक है। स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान, उसके अंदर बेस्ट राज्य कौन सा आया है? अपने मोदी जी का आया है गुजरात। जिला किसका आया है? तमिलनाडु तिरुनेलवेली, ठीक है। खंड कौन सा आया है? मध्य प्रदेश का खंड है, खाचरोद करके नाम है। उसके बाद चौथे नंबर पे बेस्ट ग्राम पंचायत कौन सी आई है? चिन्नौर, छोटी सी है सैलेम के अंदर। उसके बाद स्वच्छ सुंदर नहीं है, सामुदायिक शौचालय अभियान, वो किसने जीता है? स्टेट कौन है? यूपी और गुजरात। जिले किसके हैं? यूपी के ही जिले हैं भाई, एक बरेली और एक प्रयागराज जहां पे कुंभ हुआ, ठीक है। और कौन सा था उसमें? और बेस्ट जो है ग्राम पंचायत बोरीगांव असम की आई है। गंदगी से मुक्त में उत्तरी भारत है, हरियाणा और तेलंगाना बेस्ट स्टेट, और बेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी आई है? मोगा पंजाब। अब तो नहीं गड़बड़ करोगे? Good morning Gopal, very good morning. अब तो गड़बड़ नहीं करोगे? आगे चले, मूव ऑन करें।
ठीक है, तो ये स्वच्छ भारत अभियान अवार्ड के जितने थे मैंने आपको सारे करवा दिए, दस बारह क्वेश्चन बनते हैं इससे, सारे कर लिए हमने। नासा ने अभी हाल ही में एक रीसप्लाई स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है, ठीक है, Northrop Grumman Cygnus resupply spacecraft. इस स्पेसक्राफ्ट का नाम क्या है, ये सबको आता होगा मेरे ख्याल से, सुनीता विलियम्स, शावना पांड्या या फिर राकेश शर्मा या फिर कल्पना चावला। क्या नाम है इसका अंतरिक्ष यान का? आरवी कुमावत, राम राम, गुड मॉर्निंग। अब मुझे साइज वाइज कुछ नहीं पता होता, ए फोर कैसे करते हैं भाई, जैसा मुझे आता है मैं वैसा कर दूंगी, या आप लोग मुझे बता देना, ठीक है। मुझे गूगल ड्राइव में सेव करने का ही बोला है। बताइए प्रिंट आउट निकालने की क्या ज़रूरत है, ऐसे ही अभी आधे से ज़्यादा तो अभी याद हो ही जाएगा। कल्पना चावला, ठीक है, एस एस कल्पना चावला, ठीक है, याद रखोगे, ये तो आसान क्वेश्चन है, हाँ बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। एस एस कल्पना चावला, इनके नाम पर जो इनकी अंतरिक्ष यान की वो थी यात्री थी, इनके नाम पर रखा गया है, ठीक है। नासा ने, सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना। नासा की फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. अपनी एस्ट्रोनॉट के नाम पर रखा गया है, कल्पना चावला के नाम पर, इंडियन ओरिजिन। क्लियर है सबको? चले आगे देखते हैं। डीआरडीओ ने हाल ही में एक बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। उस मिसाइल का नाम तो बता दिया है शौर्य। मिसाइल की कैटेगरी पूछ रहे हैं, श्रेणी कौन सी है, ठीक है। सरफेस टू एयर मतलब बच्चों इसका मतलब है सतह से हवा तक का, ठीक है। इसको मैं थोड़ा रिफाइन लिखती हूँ हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए, सतह से हवा, ठीक है। और दूसरा है एयर टू एयर, हवा से हवा। सरफेस टू सरफेस मतलब कि सतह से सतह की मार है, एयर टू सरफेस मतलब हवा से सरफेस। इसका क्या आंसर होगा? कौन सी मिसाइल है Shaurya? Surface to air, air to air, surface to surface या फिर एयर टू सरफेस। आता है किसी को तो बताइए मुझे। स्क्रीन से हट रही हूँ, क्वेश्चन ध्यान से देख लो, पीडीएफ सबको मिल जाएगा, परेशान नहीं होना पीडीएफ के लिए। आज ही कोशिश करती हूँ डाल ही दूँ आज मैं आपका। इसका नहीं आ रहा है, देखो आजकल का तो भूल जाओ, ड्रोन से चीज़ें हो रही होती हैं, ये सारी चीज़ें एयर टू एयर चल रहा होता है, उसको भूल जाओ। शौर्य जो शब्द है ये तो हमारी प्राचीन वीर गाथा का है ना, जितने भी महाराणा प्रताप थे बड़े शूरवीर थे, शौर्यवान थे, ठीक है। तो उस टाइम लड़ाई तो जमीन पे ही हुआ करती थी, ठीक है। और उस टाइम हम क्या बोलते देसी भाषा में, शौर्य दिखाएंगे, ईंट से ईंट बजा देंगे, ईंट से ईंट मतलब सरफेस से सरफेस। तो शौर्य मिसाइल जो है, शौर्य में श याद कर लो, ठीक है, ऐसे याद कर लो, स और स मिलके श बन जाता है। मैं ऐसे ही याद करवा रही हूँ आपको, ऐसा कुछ है नहीं, श तो अलग ही वो है, मैं हिंदी ग्रामर की बात नहीं कर रही हूँ। तो सतह से सतह, ठीक है, शौर्य मिसाइल जो है सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। क्या आंसर होगा इसका? सी। आपको याद करने के लिए शौर्य में शौर्य जो दिखाते हैं हमारे जितने योद्धा हुए हैं वो पहले पुराने जमाने में तो धरती पर ही होता था, तो सतह से सतह, श या शब्द पकड़ लो, इसमें दो बार एस आएगा, ऐसे याद कर लो। क्लियर है सबको? याद हो रहा है? अभी याद हो रहा है सबको? ए नहीं है बच्चों, सरफेस टू सरफेस है। मोनिका इसको याद करो, आरपी कुमावत इसको याद करो, बैलिस्टिक मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस, याद कर लोगे? गड़बड़ तो नहीं करके आओगे? ठीक है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल कहाँ पे किया है ये लॉन्च? ये किया है बालासोर उड़ीसा पे, उड़ीसा के तट पे। कहाँ पे? बालासोर के अंदर। इसकी रेंज कितनी है? इसकी रेंज है 800 किलोमीटर तक की इसकी मारक क्षमता है। कितनी है? 800 किलोमीटर तक मारक क्षमता है। और ये किसका एडवांस्ड वर्जन है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये एडवांस्ड वर्जन है सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल SLBM K fifteen का एडवांस्ड वर्जन है, याद रखना। ठीक है, के फिफ्टीन का एडवांस्ड वर्जन है ये। राजस्थान के अभी कर दूंगी, मैंने मैगजीन मंगवा ली है, ठीक है, एक बार मैगजीन मेरे पास पहुंच जाए बिल्कुल शुरू कर दूंगी, परेशान नहीं हूँ। ठीक है, राजस्थान के मेरे माइंड में ऑलरेडी है, मैं शुरू करूंगी। ठीक है, सब है, धीरे धीरे आ जाएगा, मैं रिदम में आ रही हूँ, मतलब रूटीन हमारा बन रहा है अभी। ठीक है, सब कर देंगे। सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है, उड़ीसा के तट पर, रेंज है 800 किलोमीटर और पनडुब्बी द्वारा लॉन्च की गई। किसका एडवांस्ड वर्जन है? के पंद्रह। ये के पंद्रह याद कर लो, सबमरीन बैलिस्टिक मिसाइल के पंद्रह। ठीक है, क्लियर है सबको? चलो मजा आ जाएगा आप सबको, परेशान नहीं हो। <laughs> ठीक है, उसके बाद अभी हाल ही में एक व्यक्ति हैं जिनका निधन हुआ है, जिनका नाम है, ये हिंदी में था, ये इसलिए आ जाता है किस देश का अमीर था, नहीं है ये, किस देश के राजा थे या किंग थे, ऐसा क्वेश्चन है ये। ठीक है, और था नहीं थे, ये ट्रांसलेशन में आ जाता है। इनका नाम है शेख सबा अहमद अल सबा। तो कॉमन चीज क्या है, देखो आगे पीछे दोनों पे अल सबा अल सबा आएगा। ठीक है, शेख अल सबा अल सबा, पीछे भी बीच में अहमद। कौन से देश के हैं जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है? सऊदी अरब, कुवैत, कतर या फिर ओमान। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि भारत सरकार ने पूरा एक दिन इनके लिए, इनको सम्मान देने के लिए झंडा फ्लैग जो है अपना नीचे उतारा था, अगर आपको याद हो तो, है ना। हाँ, पद्म सिंह सागरिका का भी बोल सकते हैं। हाँ, इवनिंग में तो नहीं लेती हूँ, फिर मैं अपलोड करती हूँ। ठीक है, आज जैसे मेरी कोशिश है लर्न विद ट्रिक्स का एक डाल दूँ वीडियो बना के। ठीक है, इवनिंग में अभी नहीं ले रही हूँ, एक ही टाइम ले रही हूँ सुबह। कुवैत के, शाबाश, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, तो क्या याद रखना है, सब अला, ठीक है, सबा अल अहमद याद कर लो, अहमद बीच का, और आगे पीछे तो सेम ही नाम है, देखो सबा अल अल सबा, आगे पीछे कर देते हैं बस ये। ठीक है, ऐसे तो किसके हैं, कुवैत के हैं, सही है, बिल्कुल सही। कतर किसने दिया है, कतर नहीं है आंसर इसका, नहीं नहीं कुवैत के, ठीक है, किसके हैं? कुवैत के हैं, याद कर लो इसको, ठीक है। ये हैं, इनकी इमेज आप देख सकते हो। अच्छा, 2006 से शासन कर रहे थे। मुस्लिम देशों में ऐसे ही है, वहाँ पूरा फैमिली टाइप ही चलता है, वही राजा महाराजाओं वाला सीन होता है, वैसे कैबिनेट वगैरह सब होता है, ठीक है। लेकिन 2006 से जो है ये शासन कर रहे थे। अब इनके उत्तराधिकारी कौन बने, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इनके उत्तराधिकारी इनके भाई बने हैं, उनके नाम में भी अहमद ही आ रहा है, ठीक है, अल अहमद ही आ रहा है। तो जो बनते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको प्रिंस बोलते हैं, राजकुमार टाइप। तो प्रिंस शेख नवाब अल अहमद कौन बने हैं? नवाब अल अहमद। तो कुछ अलग नाम नहीं याद करना हमें कि उत्तराधिकारी का कोई नया नाम याद करना है, ऐसा कुछ नहीं है, सेम ही है। Prince, crown prince Sheikh Nawab नफाफ है ये, पता नहीं है, अल अहमद, ठीक है, अल अहमद से याद कर लो। क्लियर है सबको? क्लियर है सबको? बताओ। अच्छा, उसके बाद इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप किसने जीता है? 18 जर्मन, विष्णु शिवराज पांड्यन, अपूर्वी चंदेला या फिर कोई भी नहीं? बताइए इसका विनर कौन रहा है? Who has won the international online shooting championship? आते हैं किसी को इसका आंसर दीजिए और प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स जो हैं हमारे साथ जुड़ जाए। बताइए। आज इनका एक होमवर्क दे रही हूँ, कमेंट सेक्शन में अगर कोई करे, अभी ये सेशन जैसे हो जाएगा उसके बाद आप लोग कीवर्ड्स जो है हर चीज़ के आपने क्या क्या सीखा, दस क्वेश्चन है, दस में बीस कीवर्ड सीखे हैं, तो वो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा हैशटैग डाल के, ठीक है, कीवर्ड्स जो जो आपने सीखा है, ठीक है, वो सारे ऐड करिएगा। बताइए। चलो इसका आंसर नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, मैं बता रही हूँ, बी आंसर दिया है, यस बिल्कुल सही है, विष्णु शिवराज पांड्या, ठीक है। तो इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग, ये कौन सी शूटिंग है? ये ऑनलाइन शूटिंग की बात हो रही है। तो विष्णु शिवराज पांड्या ने ये अवार्ड जीता है, ठीक है, विष्णु शिवराज पांड्या, ठीक है, चैंपियनशिप जीती है, अवार्ड बोल रही हूँ मैं, ठीक है। ये देखो इनकी इमेज देख लो, विष्णु शिवराज पांड्या। अच्छा, जो पहला ऑप्शन है वो किसका है? एटीन जर्मंट, ठीक है, ये जर्मंट ड इसमें आया नहीं, एटीन जर्मन। अब इनके नाम में तो जर्मन है लेकिन कौन से देश की है? फ्रांस के हैं, ठीक है। इनको जो है इन्होंने हराया है, ये सेकंड पोजीशन पे रहे, ठीक है, सेकंड पोजीशन पे रहे एटीन जर्मन फ्रांस के। कौन से नंबर पे रहे हैं बच्चों? सेकंड पे, और फर्स्ट नंबर पे हमारे विष्णु शिवराज पांड्या, ठीक है। क्लियर है सबको? विष्णु शिवराज पांड्या, शाबाश, गुड, ठीक है। तो आज हमें इतना ही करना था, एक क्विक फर्स्ट रिवीजन करा देती हूँ मैं आप सबको, रुको अभी जाना नहीं है, रिवीजन करके जाओ ताकि आप लोग ऐड कर सको, टैगिंग दे सको। दस हज़ार फीट की ऊंचाई पे सबसे लंबा टनल का नाम है अटल टनल, ठीक है। अटल टनल की लंबाई कितनी है? नौ पॉइंट जीरो दो किलोमीटर। कब उद्घाटन हुआ है? तीन अक्टूबर को। हिमाचल प्रदेश रोहतांग, ऐसे कीवर्ड्स लिखने हैं जैसे मैं आपको अभी याद करवा रही हूँ, ऐसे बस वन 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 पॉइंट, ठीक है, वन वन वर्ड में आपको ये लिखना होता है, ठीक है। ये क्या है? हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में पीर पंजाल रेंज हिमाचल के अंदर ये पड़ता है। हो गया रिवाइज। इसके बाद आगे देखो, ठीक है, हिमाचल ये हो गया।
मोदी जी ने 5 अक्टूबर को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे एक सम्मेलन का उद्घाटन किया। क्या नाम है? रेज। रेज का मतलब था responsible artificial intelligence for social empowerment, ठीक है। 5 से 9 अक्टूबर तक ये जो है करा जाएगा, सम्मेलन जो है होगा, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या पॉइंट याद किया था? मिति प्लस नीति, ministry of electronics and information technology और साथ में नीति आयोग द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। मिति प्लस नीति याद रखोगे, मिति प्लस नीति। जन शक्ति मंत्रालय ने 2 अक्टूबर 2020 को भारत स्वच्छता अवार्ड्स दिए हैं। ये कौन सी वर्षगांठ मना रहे हैं? स्वच्छ भारत अभियान की छठी वर्षगांठ मना रहे हैं हम लोग, ठीक है। और ये पूरी डिटेल आपको याद हो गई होगी, ठीक है। स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान, राज्य कौन सा है? गुजरात। जिला कौन सा है? तिरुनेलवेली, तमिलनाडु। बेस्ट ब्लॉक खाचरोद मध्य प्रदेश, उज्जैन का, ग्राम पंचायत चिन्नौर सेलम का। और सामुदायिक शौचालय अभियान में यूपी, गुजरात, बरेली और प्रयागराज, और उसके अंदर वो कौन सा था, एक सेकेंड, हाँ, ग्राम पंचायत थी बोरीगांव असम की। और उसके बाद गंदगी से मुक्त अभियान में टॉप कौन है? हरियाणा, तेलंगाना। और जिला कौन सा है? मोगा, पंजाब। जैसे मुझे याद हो रहे हैं, आपको भी याद हो गए होंगे आई थिंक, ठीक है। ये हो गया। नासा ने कल्पना चावला के ऊपर स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है। डीआरडीओ ने Shaurya missile surface to surface missile है। रेंज कितनी है इसकी? 800 किलोमीटर। रेंज कितनी है? 800 किलोमीटर। किसका एडवांस्ड वर्जन है? के पंद्रह सबमरीन मिसाइल का एडवांस्ड वर्जन है। आ रहा है सबको समझ में या नहीं आ रहा है? ठीक है। शेख जो है सब सबा अल अहमद जो है, इनकी डेथ हुई है कुवैत के, इनकी जगह जो बने उनके नाम में भी अल अहमद ही आएगा, ठीक है, इनके नाम में भी अल अहमद ही आएगा। शूटिंग चैंपियनशिप विष्णु शिवराज पांड्या, दूसरे नंबर पे कौन रहे हैं? एटीन जर्मन रहे हैं, फ्रांस के हैं, ठीक है, फ्रांस के हैं। तो ये हो गया बच्चों। प्लस सर्कल इनर कम्युनिटी का पार्ट बनो। आरएएस की तैयारी ऐसे ही करना चाहते हो, निमोनिक्स के साथ, ट्रिक्स के साथ, हंसते खेलते पढ़ते, ठीक है, तो MRP ten code use कर लेना, आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। मेरी प्लस इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बने आप सब लोग, ठीक है। जल्दी से जल्दी सबको बताइए और इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए। आप मेरे फेसबुक पेज पर मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, ट्विटर इंस्टा पे कनेक्ट कर सकते हैं। ट्विटर इंस्टा पे Dr. Taruna Vats से ढूंढ लेना, मिल जाएगा। और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई बात पूछनी हो आप मुझसे पूछ सकते हैं कॉन्टैक्ट नंबर पे। Referral code R S cracker भी है, एम आर पी टेन भी है। एम आर पी टेन लगाना क्योंकि आसान है, मुश्किल नहीं है, कोई गड़बड़ नहीं होगी। और लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, ठीक है। आप लोग कितना शेयर करने वाले हैं मुझे ये बात बताइए। राजस्थान का कर दूंगी, कर दूंगी, ठीक है। ओल्ड Current Affairs नहीं हो पाएगा इसमें, ओल्ड मैंने पहले कवर करवाए हैं, ठीक है, वो आप प्लेलिस्ट में जाके देखो, एक से लेकर मेरे ख्याल से 10-12 पार्ट तक है, ठीक है। फिर वो कंफ्यूजन हो जाएगा ओल्ड में, इसमें तो नहीं चला सकती। अगर होगा कुछ जैसे कोई एग्जाम वगैरह आएगा तो अलग से सीरीज हम लोग सोच सकते हैं उसका, यहाँ पे करूंगी तो मिक्स हो जाएगा, बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे बहुत ज्यादा, ठीक है। तो कितने लोग करने वाले हैं, लाइक सब्सक्राइब शेयर करो इसको। कल मिलते हैं सुबह छह बजे, शनिवार को रिविजन रखेंगे क्योंकि आप सबने सैटरडे डे फिक्स किया है रिविजन के लिए, ठीक है। और आज कोशिश करूंगी लर्न विद ट्रिक्स वाला वीडियो डाल दूं। राजस्थान अध्ययन बुक पे मैं काम कर रही हूं, वो वीडियो बहुत जल्दी आप सबके सामने आ जाएगा। PDF मिलेगा मिलेगा मिलेगा, ठीक है। गूगल ड्राइव का लिंक आज मैं शेयर कर दूंगी, मुझे थोड़ा सीखना पड़ता है ये चीज़ें।
अच्छा, ये वीडियो अगर आप किसी को शेयर करें तो वीडियो का प्लीज़ पूरा लिंक शेयर करना, ठीक है, क्योंकि इसका स्ट्रीमिंग मैं अभी देख रही हूँ, अभी ऑफ हो गया तो अभी दिखेगा, वरना ये कई बार बारह घंटे बाद दिखता है, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा इश्यू रहता है, ठीक है, तो आप लोग सपोर्ट कीजिएगा तो बहुत मज़ा आ जाएगा, पढ़ाई करेंगे अच्छे से, ठीक है। Thank you so much, take care, आपका दिन शुभ हो और एंजॉय करके पढ़ा करें पढ़ाई को, ठीक है। Thank you so much, take care, सबको मेरी घनी घनी।